आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है jyotishurja में। यदि किसी भी कारणवश आप कर्ज में डूब गए हैं या कर्ज से परेशान हैं तो हनुमान भक्ति से कर्जों से छुटकारा पाया जा सकता है। कर्ज से मुक्त होना आसान नहीं, लेकिन कठिन भी नहीं है। हनुमान जी की कृपा हुई तो आप ज़रूर मुक्त हो जाएँगे। आज का जो उपाय है वो ख़ास तौर पर इसी के ऊपर आधारित है कि किस प्रकार से आप कोई उपाय करें जिससे आपको बड़े से बड़े कर्जों से मुक्ति मिल सकती है। मंगलवार का दिन हनुमान जी का दिन है। अगर आप इस दिन कर्ज मुक्ति के लिए ये उपाय करते हैं जो आज मैं आपको बताऊँगी तो बहुत ही उत्तम लाभ आपको मिल सकते हैं। किसी भी तरह के कर्जे से आप परेशान हैं, चाहे वो बैंक से लिया गया लोन हो या किसी व्यक्ति से लिया गया लोन हो, ये सबके लिए किया जा सकता है। अगर आपने किसी से भी कर्ज लिया है तो सबसे पहले तो उसे आप मंगलवार के दिन चुकाने के बारे में सोचें। जब भी आपने अपने ऋण की कोई किश्त चुकानी हो तो ऐसे में मंगलवार का दिन चुनें, ये सबसे उत्तम दिन है और जल्दी जल्दी आपके कर्जे उतरने शुरू हो जाएँगे। मंगलवार का दिन हनुमान जी का दिन माना जाता है और ये दिन कर्ज मुक्ति के लिए माना जाता है। आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने वाली हूँ, अगर आप ये करेंगे तो मंगल के सीधे अच्छे प्रभाव आपको मिलने लगेंगे। आपकी कुंडली में मंगल ग्रह अच्छा होना शुरू हो जाएगा और इसका जो नेगेटिव प्रभाव है वो आप पर बिल्कुल भी नहीं आएगा। इससे कर्ज मुक्ति में आपको मदद मिलेगी। आपने करना क्या है, आप इस उपाय को नोट कर सकते हो या इस वीडियो को दोबारा भी देख सकते हो। पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने दो दीपक लेने हैं। एक दीपक आपने जो छोटा लेना है आकार में और दूसरा दीपक बड़े आकार में लेना है। शुक्ल पक्ष के किसी भी मंगलवार की रात को ये उपाय आपने प्रारंभ करना है। अब आप रात के समय जब संध्या जाने वाली हो, ऐसे समय में जब रात्रि प्रारंभ होने वाली हो, उस समय आप मंदिर चले जाएँ। हनुमान जी का मंदिर हो तो बहुत ही अच्छा है, बहुत उत्तम लाभ देगा। आप हनुमान जी की मूर्ति के आगे जाकर बैठ जाएँ। वहाँ पर आपने ये दोनों दीपक रख लेने हैं। पहले छोटे दीपक में आपने देसी घी डालना है और एक बाती डाल देनी है। दूसरे दीपक में आपने नौ बातियाँ डालनी हैं। ये दीपक ऐसा हो जिसमें नौ बातियाँ पूरी आ जाएं और इसको आपने देसी घी से नहीं भरना है, इसको आपने सरसों के तेल से भरना है। आपने पहले छोटे दीपक को देसी घी से भरा है और दूसरे को आप सरसों के तेल से भरेंगे। जिसमें आपने सरसों का तेल डाला है उस दीपक में, यानी कि बड़े दीपक में आपने दो लौंग भी डाल लेने हैं। इस दीपक को इस तरह से बनाएं, नौ बातियां इस तरह से लगाएं कि ये दीपक रात भर जलता रहे। इस तरह की बातियां होनी चाहिए। और छोटा दीपक आपके दाहिनी ओर रहेगा और बड़ा दीपक आपके बाईं ओर रहेगा हनुमान जी के सामने। तो इस तरीके से आपने बैठ जाना है। ऐसा आप पांच मंगलवार लगातार करें।
आपने वहाँ पर उस मंदिर में बैठकर पाँच बार इन दीपक के साथ मंगलवार के दिन आपने पाँच बार हनुमान चालीसा का पाठ भी करना है। इस बात का ध्यान रखिए, ये विशेष ज़रूरी है कि आप वहाँ पर बैठें और पाँच बार लगातार आपने करना है मंगलवार के दिन, तो पाँच बार आपने हनुमान चालीसा का पाठ भी करना है। लगातार पाँच मंगलवार ये करते रहें और देखेंगे कितनी जल्दी आपको इसके प्रभाव मिलते हैं। बहुत ही जल्द आपके सारे कर्जे मुक्त होने लगेंगे। आपको लगेगा कि ये तो बहुत ही उत्तम उपाय था, बहुत ही प्रभावकारी था और इसके लाभ आपको बहुत अच्छे से मिलेंगे। आप इस उपाय को करते हुए इस बात का विशेष ध्यान रखें कि मंगलवार के मंगलवार आपने ये करना है, पाँच मंगलवार लगातार करना है, बीच में आपने कोई मंगलवार ब्रेक नहीं करना या छोड़ना नहीं है। अगर आपको ये बीच में कभी भी रोकना पड़ता है, आप जा नहीं पाते, आप कहीं बाहर गए हुए हैं, तो इसे आपको दोबारा से करना पड़ेगा। ये तभी लाभकारी होगा, इस बात का ध्यान रखिए। ऐसा नहीं है कि एक मंगलवार आपने किया, उसके अगले मंगलवार फिर नहीं किया, उसके बाद में तीसरा मंगलवार आया फिर आपने कर लिया, तो इसका लाभ आपको नहीं मिलेगा। ये हनुमान जी का सिद्ध प्रयोग है, अगर आप इसको करते हैं तो आपको ज़रूर लाभ मिलेंगे, इसलिए आप इसे श्रद्धा और विश्वास से करके देखें। जिन लोगों को हर बार कोई ना कोई दिक्कत बनी रहती है, धन आने के रास्ते बंद रहते हैं, कर्जे बहुत ज़्यादा हो गए हैं, वो लोग भी इसको अपना कर देख सकते हैं, उनको भी लाभ अवश्य मिलेगा। बस आपने कुछ भी नहीं ज़्यादा करना है, आपने मंगलवार के दिन दो दीपक ही लेकर जाने हैं और वहाँ पर बैठकर इस सिद्ध प्रयोग को करना है। इतने भर मात्र से आपके सारे कर्जे मुक्त हो जाएँगे, आपको पाँच मंगलवार में ही लाभ मिलने शुरू हो जाएँगे। जिन लोगों को इसका लाभ पाँच मंगलवार में नहीं मिल पा रहा है, उन लोगों को अपनी किश्त चुकानी चाहिए मंगलवार के दिन। शुरुआत कीजिए पहले मंगलवार से और पाँच मंगलवार लगातार आप ऐसा करने की कोशिश करें कि अपने पैसों में से कुछ हिस्सा आप उस व्यक्ति के लिए या आप उस बैंक में लौटाना शुरू करें। आप देखेंगे कि धीरे-धीरे अपने आप रास्ते बनने लगते हैं। भगवान हनुमान उनकी मदद अवश्य करते हैं जो अपनी मदद खुद करते हैं और जो इस बात के लिए तैयार होते हैं कि वो कर्ज मुक्ति चाहते हैं और इस समस्या का समाधान चाहते हैं, तो उनको ज़रूर समाधान मिल जाएगा। आप भी आजमा के देखें, अनुभवों को शेयर ज़रूर करें, बताएँ ज़रूर कि आपको कितना लाभ हुआ है। आज के लिए इतना ही, मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले विषय के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।